गुड मॉर्णिंग तुडेट्स टुडेए यार गूंग टू सॉल्व दा प्रोब्लम उन सेंट्राइट डैट इस टी सेक्षन आज हम लोग जो है टी सेक्षन के उपर प्रोब्लम करने जा रहे हैं पोस्चन जो है इस तरह से लिखा हुआ है ठीक है तो दिहान दिजिए हमें जो है सेंट्राइट फाइंड करना है क्या फाइंड करना है सेंट्राइट फाइंड करना है ठीक है तो जो है यह कोश्चन जो है एक पुछता है हर एक बार जो है सेंट्राइट से एक कोश्चन जो है स्योर है पक्का है एक कोश्चन जरूर रहेगा ठीक है तो सबसे प कोक्षर में जाएंगे गोड़ों में जाने से पहले कुछ जो है बेशिक बातों को आपको आपको होना चाहिए है पहला है सीमेट करना Nan priority Summit क्या होता है अंसी मैंठिक क्या होता है ठीक है पहला है टी सेक्षन दूसरा है सी सेक्षन और तीसरा सेक्षन है आपके पास जेड तो ध्यान दिशे अब जो हम बात करते हैं सिमेट्रिक और अंसिमेट्रिक का तो यह टी सेक्षन को हम किस रिती से अगर हम इसको कट करना चाहे हैं तो किस तरह से अगर हम डिभाइट करेंगे तो दोनों क्या होगा इकवल होगा तो आप बोलिएगा सर अगर आप इसको जो है इस तरह से अगर आप कट करते हैं इस तरह किया होगा symmetric हो गया यही क्या है symmetric है अब यहाँ देखिए यह 6 से क्सक्षन किस तरह से कुम कट करेंगे कि बराबर होगा दोने symmetric दिखेगा तो बोलेगा सर अगर आप इसको इस तरह से कर्ता करते हैं तो यह जो है symmetric होगा ठीक है दोनों का जो है एक जो उपर जाएगा एक नीचे जाएगा दोनों क्या होगा बराबर होगा ठीक है जेट सेक्षन की बात करते हैं तो जेट सेक्षन में जो है वह सा कुछ case नहीं है जेट सेक्शन में ऐसा कुछ केस नहीं है क्योंकि ये और ये जो है बराबर नहीं दिया हुआ है ये और ये जो है आपका बराबर नहीं है ठीक है जेट सेक्शन में जो है ये दोनों आपका बराबर नहीं है तो उसा केस जो है नहीं होता है तो ये जो है अंसिमेट्रिक हो गय रहें तब यह सिमेट्रिक बन रहा है इसको हम एक से काट रहें तब सिमेट्रिक बन रहा है तो कुछ तो अलग होगा ना कुछ तो अलग होना चाहिए कुछ तो अलग होना चाहिए तो क्या अलग है symmetric होने के बाद जो है दो टैप का symmetric है है एक x x का symmetric होता है ठीक है और एक y y का symmetric होता है ध्यान दीजिए एक x x का symmetric होता है y y का symmetric होता है तो हम कभी भी मान लीजिए आप जो है axis बनाते हैं तो यह इस तरह से आप बनाते हैं x axis इधर हो गया x axis इधर हो गया ठीक है y axis इधर हो गया और y axis इधर हो नीचे हो गया तो एकस का मतलब इधर लेफ्ट हो गया ठीक है और राइट हो गया लेफ्ट हो गया ठीक है यह टॉप हो गया और यह बॉटम हो गया इतना तो आप लोग जानते हैं एक सेक्सिस, जब एक सेक्सिस में हम बात करते हैं, यानि कि एक राइट और एक लेफ्ट, एक राइट और एक लेफ्ट, तो कटा हुआ अगर पोर्षन एक लेफ्ट साड में जाए, एक राइट साड में जाए, एक लेफ्ट साड में जाए, त तुसको हम लोग बोलते हैं symmetric about xx axis, symmetric about xx axis, ठीक है, कटा हुआ portion कहा जाना चाहिए, एक left में, एक right में, तुसको हम लोग क्या बोलेंगे, symmetric about xx axis, अब देखे, c section को ध्यान दीजे, अगर कटा हुआ portion एक उपर जाए, मतलब एक top में जाए, एक bottom में जाए, एक top में जाए, एक bottom में जाए, तुसको हम लोग बोलते हैं symmetric about yy axis, symmetric about yy axis, तो ध्यान दीजे, अब जै, आपको symmetric और unsymmetric समझ में आ गया, यह किसका symmetric है, xx का symmetric है, यह किसका symmetric है, yy का symmetric है, ध्यान दीजे, अब जै, अगर आपको symmetric पता हो गया, तो मालोजे XX का सिम्मेतरिक है, किसका सिम्मेतरिक है? XX का, तो X1, X2 और X बार, जो भी रहेगा, X1, X2, X3, X бार, जो भी रहेगा, X3 रहे, X4 रहेगा सबका value क्या आएगा बराबर आएगा सबका value क्या आएगा equal आएगा ठीक है equal आएगा equal आएगा x1 का x2 का x3 x bar का जो भी रहें अगर y y का symmetric है तो y1 का value y2 का value और y bar का value सबका value क्या आएगा equal आएगा सबका value क्या आएगा equal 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 यह आपको difference जहां मालूम होना चाहिए यह आपको difference मालूम होना चाहिए ठीक है तो यह आप समझ लिजिए लिखना चाहते हैं तो लिख लिजिए नहीं तो मागे question को अब हम सोग करेंगे ठीक है चलिए question को हम ध्यान देते हैं ठीक है question दिया है T section ठीक है तो सबसे पहले हमें जो है यह जो है हमें composite figure को जो है अलग-अलग हमें divide करना है ठीक है divide करना क्या करना divide करना section में divide करना है तो इसी को हम बना देते हैं एक और figure ठीक है एक और figure हम बना कर और इसको हम divide कर देते हैं ठीक है तो थोड़ा से यह बड़ा है इसलिए इसको थोड़ा सा और बड़ा बना देते हैं ठीक है चलिए तो हमने क्या किया यहां पर जो है एक सेक्षन बना दिया यहां पर हम लाइन दे दिये यहां पर तो यह हम इसको माल लिए सेक्षन 1 और इसको माल लिए सेक्षन 2 ठीक है सबसे पहले क्या काम करना है आपको सबसे पहला काम करना है कि सेक्षन में डिभाइड करना है ठी है तो ती सेक्षन कितना में डिभाड हुआ दो सेक्षन में ठीछ है एक ये फिक要 सेक्षन एक पहला नमबर सेक्षन यह बन गया ठीक है उसके बाद जो है आपको डेटा लेना है क्या लेना है एक्सिस लेना है तो बहुत सारे बच्चे आप जो है एक्सिस इसाइट से भी ले सकते हैं या एक्सिस जो है इसाइट से भी ले सकते हैं ठीक है आपका जो है आपकी च्वाइस आप चाहें तो यह इस तरह से एक्सिस ले सकते हैं नहीं तो फिर इस तरह तो manage कर लिजेगा ये आपको होगया Из Akę Kansas और ये होगया आपका Is A अधी परेकम हमने हमने क्या क्या है एक्सिस को हमने ले लिए है इस छो आ हम्हें अब आप जहें हमें निकालना हैegen्टोड़ एकसबार और उपने नवीचे Lucky तो सेंट्राइट का ध्यान दिजे यहां पर section 1 और section 2 दोनों को दोनों क्या है rectangle है तो अगर rectangle रहे rectangle रहे तो x1 का formula होता है L by 2 x का formula होगा L by 2 y का formula होगा B by 2 ठीक है क्योंकि मान लेजिए मान लेजिए यह आपका rectangle है ठीक है तो यह आपका हो L ठीक है यह हो गया B तो centroid का मतलब कुछ नहीं centroid का मतलब center centroid का मतलब center तो कोई दी आदमी जानता है अगर rectangle है तो इसका center क्या होगा मान लेजिए यह आपका 50 दिया है तो इसका center क्या होगा 25 होगा उसी तरह से माल लिजिए आपका 25 दिया तो इसका सेंटर क्या होगा तो 12.5 होगा तो वही है एल बाइटु बाइटु ठीक है एरिया का फ्रमूला तो आप लोग जानते होंगे एल इंटु बी एल इंटु बी तो यह सब प्रोसेश जो है हम आपको इंट्रोडक्शन आप सेंट्र ठीक है फोर सेप वन फोर सेप वन फोर सेप वन फोर सेप वन जो है क्या है रेक्टेंगल है फोर सेप वन क्या है रेक्टेंगल है ध्यांद जे स्टुडेंस आपको जह है एक्जाम में जह है जो हमने प्रोसेस को बताया था सीमेट्रिक है क्यां सीमेट्रिक है उसको लिखन है ठीख है यह जरूर आपको लाएं लिखना है दा गीवें सेक्शन द कीवें टी सेक्शन इस सीमेड़ी के बाद एक्स- इक्स अचस द गीवें टी सेक्शन सीमेडरी के दा है यह चीज को हम नहीं लिख रहे हैं क्यू Melbourne ही बता दिए ठीच है आपका concept जो है clear कर दिए तो आपके एक्जाम में जरूर रिखना है किसका symmetric है xx का है कि yy का है उसके बाद जो है आगे के process में करना है तो for shape 1 rectangle ठीक है यह हमने shape 1 माना है a rectangle है ठीक है तो हम जो है rectangle के लिए formula हम लोग जो है area का क्या निकाले है एरिया का मतलब a1 हम मान लेते हैं पहला shape है इसलिए area 1 area 1 equal to l into b l into b तो ध्यान दीजे shape 1 के लिए l कितना है तो जो x axis में होता है उसे हम l मानते है यानि 120 into 15 120 into 15 120 into 15 तो यहां से आपका निकल गया area 1 का area 1 निकल जाएगा तो इसको आप multiply कर दीजे आपका हो जाएगा अठारा सो अठारा सो एमम स्क्वार एमम स्क्वार क्योंकि यूनिट जो दिया है ठीक है उसके बाद निकालेंगे x1 x1 का formula होता है l by 2 तो l कितना है तो l जो है आपका है 120 120 divided by 2 equal to 60 mm 120 divided by 2 equal to 60 mm ठीक है y1 का formula होता है b by 2 तो b कितना है तो b है आपका 15 तो यहां लिख देंगे 15 divided by 2 लेकिन यहां पर एक बच्चे जो है आप धियान देजें स्टुडेंस एक आपको मंत्र देते हैं ठीक है यह मंत्र जो है बुक में भी नहीं मिलेगा ठीक है लेकिन हम आपको बता देते हैं अगर आपको x1 x2 x3 या कुछ भी निकालना है ठीक है एक से रिलेटेड और आपको y1 y1 y2 y3 यह सब निकालना है तो आप ध्यान देजें एक जो है मंत्र को याद रखेगा पूरा यूनिट कभी भी गलत नहीं होगा ठीक है क्या है जब हम x निकालते हैं तो हमें y को देखना है जब हम x निकालेंगे तो हमें x-axis को देखना है तो ध्यान दिजे एक्स निकालते समय किसे देखना है एक्स निकालते समय है y को देखना है y को टच कर रहा है कि नहीं तो ध्यान दिजे सेप 1 जो है y-axis को टच कर रहा है सेप 1 जो है y-axis यह जो है आपका सेप 1 है तो y-axis को टच कर रह उल्टा। वाई के लिए कॉन सेक्षिस देखना है एक सेक्षिस तो ध्यान दिजिए। वाई निकाले तो फिप्टिन बाई टू। एक सेक्षिस को तो यहाद रखेगा यह मंत्र को तो आपको खभी नहीं होगा। X के लिए Y-axis को देखना है कि touch कर रहा है कि नहीं touch कर रहा है Y के लिए X-axis को देखना है touch कर रहा है कि नहीं touch कर रहा है ठीक है तो Y को हमने देखा X-axis को नहीं touch कर रहा था तो 100 mm दूर था इसले 100 mm को जोड दिए तो यह हो जाएगा आपका 107.5 mm चलिए, A1 निकाल दिए, X1 निकाल दिए, Y1 निकाल दिए, ठीक है, अब हम निकाल देंगे, A1, X1, A1, X1, तो A1 कितना है, अठाइरा सों, इंटू, X1 कितना है, तो X1 है, 60, तो मर्टिप्लाइ कर दिजे, यह हो जाएगा, 108,000, इसका यूनिट क्या हो जाएगा, तो A1, Q हो जाएगा, गुने, 107.5, तो निकाल देंगे, अठाइरा सो, गुने, 107.5, तो आपका हो गया, 193, 193, 5, 00, mm, Q, चलिए, लिखना चाहते हैं, तो लिख लिजिए, नहीं तो हम आगे का प्रोसिस को हम लोग करेंगे, अब हम चलेंगे, सेब 2 में, ठीक है, तो सेब 2 में आएंगे, 4, सेब 2, 4, सेब 2, सेब 2 में आएंगे, तो ध्यान देजिए, सेब 2 भी क्या है, रेक्टेंगल है, सेब 2 भी क्या है, रेक्टेंगल है, तो वहाँ पर हमें लिखना है, ठीक है लिख दीजेगा आप लोग सेफ टू जिए एडिक्टेंगल है तो ध्यान दीजे यहां पर area 1 है तो यहां पर area 2 होजाएगा too के लिए safe 2 के लिए area 2 तो कितना है यहां पर जो है length कितना है तो length जो एक sex इस हम लेंथ मानते हैं यानि कि यहां आपका 15 दिया है और यह 100 दिया है तो आपका हो जागा फर्मूला A into B ठीक है तो A2 equal to 15 into 100 15 into 100 equal to 1500 mm square अब निकालेंगे X2 तो X2 का फर्मूला होता है L by 2 L by 2 तो L कितना है तो L है आपका 15 L है 15 ठीक्ट 15 इद्टे भाइब ऑभ ऊब यहां धियान दीजिए हम ने बोला था hai हो एक्स के लिए हम लोग कौन सा देखते हैं Y-axis देखते हैं to आउन्हाइद भूंच कर रहा है true ऑपका जो है prepare 2 हो गया ठीक है यह जो है टोटल डिस्टेंज दिया है 120 ठीक है टोटल डिस्टेंज दिया है 120 बीच में है 15 तो 15 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 105 105 यानि कि 105 जो है 105 में से आधा इधर होगा आधा इधर होगा 105 का आधा इधर होगा और आधा इधर होगा ठीक है तो 105 का आधा कितना हो जाएगा तो दो से अगर डिवाइट कर देंगे पांदुनी 10 दो दूनी 4 यानि कि 52.5 तो 52.5 जो है यहां से यहां तक का डिस्टेंस है तो वहां जोड़ देंगे ठीक है 52.5 तो आपका यहां से X2 का बेलू कितना आजाएगा तो आजाएगा 60 mm अब हमें निकालना है Y2 ध्यान दिजे हम बोले थें जिसका सिमेट्रिक रहेगा उसका अंसर जहें सेम आएगा तो X1 का अंसर कितना है था 60 X2 का अंसर कितना है था 60 और X2 का भी अंसर 60 आएगा ध्यान दिजेगा तो Y2 का बेलू निकालेंगे Y2 का फर्मूला होता है B by 2 तो B कितना है तो B यहां ध्यान दिजे B है आपका 100 बी कितना है 100 जो Y-axis में होता है जो हम B मानते हैं तो B है 100 और X-axis को टाच कर रहा है तो हाँ X-axis को पूरा पूरी टाच कर रहा है ठीक है X-axis को टाच कर रहा है तो हमें जोडने की जरूद नहीं है तो 100 divided by 2 equal to 50 mm हो जाएगा equal to 50 mm अब हम निकालेंगे A2 X2 का value हो जाएगा A2 and X2 तो A2 का value कितना है 1500 इंटू X2 X2 कितना है तो X2 आपका आया है 60 तो इसको multiply कर दिजे यानि की 15 छक 90 तो यह हो जाएगा 90,000 mm q ठीक है उसके बाद A3 sorry A2 और Y2 का value निकाल देंगे ठीक है पहले हम निकाल दिए A2 X2 का अब हम निकाल देंगे A2 Y2 का तो A2 Y2 का क्या हो जाएगा तो A2 का है 1550 तो यह हो जाएगा 75,000 15 55 यानि की 75,000 mm q mm q हमें निकालना है centroid X bar X bar का formula क्या होता है तो X bar का formula होता है A1 X1 A1 X1 plus A2 X2 divided by A1 plus A2 यह formula होता है X bar का आपको जो है बताया गया था ठीक है A1 X1 plus A2 X2 divided by A1 plus A2 तो X bar के यहां से हम निकाल लेंगे X bar A1 X1 A1 X1 का value कितना आया है तो A1 X1 का value आया है 108 000 तेहां रख दीजिए 108 000 plus A2 X2 का value कितना आया है तो 90,000 plus 90,000 ठीक है डिवाड़े बाइ A1 A1 का value कितना है तो A1 का है 1800 plus A2 का value कितना है तो 1500 तो जब यह आप calculator में put किजेगा तो X bar का value आजाएगा 60 mm X bar का value कितना आजाएगा 60 mm आप जहेगे calculator में put करके चेक कर लिजेए ठीक है अब हम निकल गया X bar निकल गया आप हम निकालेंगे Y bar तो Y bar का formula क्या हो जाएगा A1 Y1 plus A2 Y2 divided by A1 plus A2 divided by A1 plus A2 तो यहां से निकाल लिजे Y bar equal to A1 Y1 A1 Y1 का value कितना आया है 193500 तो यहां रख देंगे 193500 प्लस A2 Y2 का value कितना आया है तो A2 Y2 का value आया है 75,000 तो यहां रख दीजे 75,000 divided by 1800 plus 1500 ठीक है तो यहां से आप Y bar का value calculator में रख के निकाल लिजे यह तो calculator है आपके पास तो calculator यूज कर लिजे 193500 प्लस 75,000 है यहां ठीक है Y bar equal to 81.36 mm यहां ठीक है पोस्चन में जो है हमें centroid निकालना था एक्स जो T section जो दिया था उसका हमें centroid निकालना था अथात X bar और Y bar तो X bar का value कितना आ गया 60 mm X bar का value कितना आ गया 60 mm Y bar का value कितना आ गया तो 81.36 mm यही हमें निकालना था X bar और Y bar तो हम विश्वास करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा अगर आपको समझ में आ गया है तो हम एक question को देते हैं पर ही हम question को देते हैं आप जो है उस question में हमें एक सबार का value और Y bar का value हमें निकालके दिखाएगा हम जो है question आपका दिया हुआ है इसमें जो है आप हमें x bar का value और y bar का value क्या होगा x bar का value क्या होगा y bar का value क्या होगा आप हमें comment करके बताएए आपका answer को जो हम check करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद